Hello Gemini, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए रीडिंग लेकर आई हूँ और हम देखने वाले हैं एट एट पोर्टल आपके लिए क्या मैसेज लेकर आया है। ओके <laughs> सबसे पहले जो मेरी नज़र पड़ी है वो इस पे पड़ी है। हैरान परेशान, न जाने क्यों आप मुझे दिखाई दे रहे हो, ठीक है। किसी चीज़ का डर हो सकता है या किसी चीज़ के लिए परेशान हो सकते हो, मन में या तो बहुत सवाल उठ रहे हैं, कन्फ्यूजन की वजह से भी ये हो सकता है, ठीक है। आपको समझ में नहीं आ रहा कि मैं करूँ तो करूँ क्या, और इमोशंस का तो सैलाब आ चुका है, ठीक है। विश फुलफिलमेंट होती दिख रही है, किसी प्रॉब्लम का रास्ता भी की भी मिलती दिखाई दे रही है। वेकेशंस वगैरह पे भी जाने का कोई प्लान बन सकता है, या फिर आपको हो सकता है कि थोड़ा स्ट्रेस कम करने के लिए आप कहीं थोड़ी देर के लिए कुछ रिफ्रेशमेंट के लिए कहीं जा सकते हो। बैलेंस आपकी लाइफ में आता दिखाई दे रहा है, ठीक है। और मैं कहूँगी अर्थ एनर्जी से जुड़ना आपके लिए अच्छा होगा, ग्रीनरी से जुड़ना आपके लिए अच्छा होगा। जैसे कि नंगे पाँव आपका गार्डन में, पार्क में, ग्रास पे या मिट्टी पे पैर रखना आपके लिए अच्छा होगा। खुली हवा में सांस लेना आपके लिए अच्छा होगा। ऐसी जगह जाना जहाँ पे लोग कम हो, हरियाली ज़्यादा हो, ठीक है। कोई मेल पर्सन आपको अप्रोच कर सकता है, फीमेल या कोई मेल पर्सन आपके आपके डिटेक्टिव की तरह आपके ऊपर नज़र रखे हुए है, कोई स्टॉक कर रहा है आपको आइडिया सोशल मीडिया पे, ठीक है। मैं देख पा रही हूँ अब आपकी लाइफ में ठहराव आ रहा है या आपके अंदर कोई ठहराव आ रहा है, या तो मैं देख पा रही हूँ जहाँ आपको पहुँचना था वहाँ आप पहुँच चुके हो अगस्त के मंथ में। किसी का मैसेज आ सकता है आपको, शायद वेट कर रहे थे आप इनके मैसेज का, या फिर ये हो सकता है किसी तरह का जॉब का कॉल, या कह सकते हैं कि इंटरव्यू का कोई मैसेज हो आपके लिए, किसी तरह का ईमेल हो आपके लिए, ठीक है। Universe please guide. Courage, wish upon a star and release all limiting belief. अगर आप अगर आपको लगता है कि वो चीज़ आपकी है और आप उसको मांग रहे हो, तो ये मत सोच सोचो कि मुझे कैसे मिलेगा, बस ये बिलीव करो कि मिलेगा। इसी तरह अगर आपने कुछ चाहा है कि मुझे ये चाहिए, तो पूरी जान लगा दो उस चीज़ को पाने के लिए। फिर ये मत सोचो कि अगर ये प्रॉब्लम आ गई तो, वो प्रॉब्लम आ गई तो, या एक्सक्यूज़ नहीं होना चाहिए। उस चीज़ के लिए फ़ाइट करना चाहिए, उस चीज़ के लिए आगे बढ़ना चाहिए। और अगस्त का मंथ शायद आपको करेज दिखाने वाला है, डरने वाला नहीं है। Inhale stardust, exhale magic. कुछ मैजिक करोगे, आपके द्वारा कोई मैजिक होने वाला है, ठीक है। मैं देख रही हूँ कि ऐसी चीज़ आप अपने अंदर फीड कर रहे हो, अच्छी बातें या ज्ञान या कुछ ऐसा जो कि बाद में आप कुछ ना कुछ ऐसा बोलोगे या ऐसा कुछ करोगे जो मैजिक की तरह बाहर आएगा, ठीक है। Okay, let's see, universe please guide Gemini. Okay, family room, okay, family room, Concern, okay Gemini, courtship, okay, high honour. हम्म, एक जो डायरेक्ट मैसेज मुझे मिल रहा है, ऐसा लग रहा है किसी के फादर बहुत ज़्यादा परेशान है अपने बेटे या अपनी बेटी की शादी के लिए, ठीक है, या फिर उनको अपनी इज्जत की बहुत चिंता है और उनका बेटा या बेटी कोई लव मैरिज करना चाहता है, ठीक है। तो किसी के फादर मुझे बहुत चिंतित नज़र आ रहे हैं। जो एक डायरेक्ट मैसेज मिला वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। ओके, आइए देखते हैं और क्या मैसेज है आपके लिए यहाँ पे। फैमिली, फैमिली आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। हो सकता है अगस्त मंथ पे कोई गेट टुगेदर है, फैमिली के साथ आप बहुत अच्छा पल बिता सकते हो, फैमिली में कोई सेलिब्रेशन या मिल के जैसे मैंने कहा एक अच्छा वक्त बिता सकते हो। कोई डिसीजन भी हो सकता है आप लोग को लेना हो, या फैमिली में कोई न्यू पर्सन ऐड हो रहा है, जैसे कि आपने कोर्टशिप भी देखा है, हो सकता है आपकी फैमिली में कोई न्यू पर्सन ऐड होने वाला है। आपके पिता को आपकी बहुत चिंता हो सकती है, आपके करियर की चिंता हो सकती है, आपके मैरिज की चिंता हो सकती है, ठीक है, या फिर आपकी कोई ऐसी बुरी आदत है वो चाहते हैं कि वो छूट जाए, इस वजह से उनको आपकी चिंता हो सकती है। आप किसी से प्यार में पड़ सकते हो, किसी से प्यार हो जाएगा, उसको डेट करोगे, उससे मिलोगे, छुप छुप के मिलोगे। यस, हाई ऑनर, मुझे दिखाई दे रहा है कि कुछ ऐसा काम करोगे आप कि जिससे घर की इज्जत भी बनी रहे, आप भी अपने फादर को प्राउड फील करा सको, ठीक है। हाई ऑनर हो सकता है, या फिर कुछ ऐसा होने वाला जिससे मैं देख पा रही हूँ कि अम, आप सोसाइटी में एक अच्छा स्टेटस बना पा रहे हो, ठीक है। यस, फिलहाल जो मुझे मेन स्टोरी लाइन दिखी थी वो तो मैंने आपको बता दी कि अब पता नहीं कितने से रेजोनेट होगा। आइए देखते हैं। लेजीनेस जो कि सही नहीं है जेमिनाई, ठीक है, ये काम करने का समय है, लेजीनेस का समय नहीं है। ओके, ये कार्ड बाहर आ रहा था तो मैंने कहा ले लेते भाई, हो सकता है कि आप किसी तरह के पॉलिटिक्स में घिरे हुए हो, तो कंडीशनिंग, ओके, हालत बुरी लग रही है <laughs> बताती हूँ क्यों। हीलिंग, ठीक है, फिलहाल अगस्त का मंथ आपके लिए हीलिंग लेकर आ रहा है बहुत सारी, ठीक है। अगर आपको हेल्थ इश्यूज थे उसमें भी हीलिंग है, और आप इमोशनली काफ़ी ब्रेकडाउन हो गए थे, पेन सह रहे थे, तो उसमें भी हीलिंग है। खुद को कम नहीं आंकना है कहीं भी जेमिनाई, आप किसी से भी कम नहीं हो। जब आप भूल जाते हो तो आप लाइफ में प्रॉब्लम्स देखने लगते हो, ठीक है। पर शायद या तो आपको रियलाइज़ हो रहा है, करेज किसके पास है? लायन के पास है, ठीक है। लायन एनर्जी में टैप इन करने की ज़रूरत है आपको। ओके, पॉलिटिक्स हो सकता है कोई आपके साथ पॉलिटिक्स खेलने की कोशिश कर रहा है, कोई टू फेस पीपल है, कोई बहुत स्वीट और अच्छा तो आपके साथ बन रहा है पर वो उसके लायक नहीं है, ठीक है। तो ये शायद आपको बहुत जल्द पता चल जाए।
हो सकता है कोई इंसान आपके आपके पैसों और आपकी इज्जत की वजह से आपके साथ जुड़ना चाह रहा है, ठीक है, वो उसमें अपना फ़ायदा देख रहा है, ऐसा कोई लव कनेक्शन वो आपके साथ नहीं फील करता। मेरा काम था आपको आगाह करना, वो मैंने कर दिया, पता नहीं किससे रेजोनेट हो रहा है, पर हो सकता है कि आप समझ जाओ कि किससे रेजोनेट हो रहा है। ओके, द आउटसाइडर, मुझे जहाँ तक लगता है कि आपको कुछ चीज़ों के लिए कोशिश और मेहनत करने की ज़रूरत है, बजाय कि आप लेजीनेस दिखाओ, ठीक है। लेजीनेस करके आप अपने अपने ही साथ अन्याय कर रहे हो, चूँकि आप अपॉर्चुनिटीज़ को खो देते हो, सक्सेस में आपके डिले होना शुरू हो जाता है, तो ये कहीं ना कहीं आपके लिए अच्छा नहीं होगा जेमिनाई, ठीक है। ये मौका कुछ काम करना, करने का और कर दिखाने का, चूँकि हो सकता है इस समय पे आप जो करो उससे हाई ऑनर ही आपके लाइफ में है। हो सकता है आपकी किसी की गवर्नमेंट जॉब लग रही है, ठीक है, जिसकी वजह से आप हाई ऑनर पा रहे हो अपनी लाइफ में, या कोई भी अच्छा काम, मैं तो सिर्फ एक एग्जाम्पल दे रही हूँ आपको, ठीक है। फादर भी शायद इससे प्राउड फील ही करेंगे आपके। तो मैं कह रही हूँ कि वो शेर की खाल में आ जाओ, वो, वो आपको शिप नहीं बनना, मैंने इतना कर लिया हो गया। हमेशा अपने आप को चैलेंज करो, हमेशा लाइफ में कुछ एक्स्ट्रा करो दिन में, एक्चुअली मैं कहूँगी एक दिन में कुछ एक्स्ट्रा करो, जिससे आपको जब आप सोने जाओ तो आपको फील हो कि हाँ आज मैंने कुछ कर, किया है, कुछ एक्स्ट्रा काम किया है, जिसके लिए आप अपने आप को शाबाशी दे सको। कोई और तो वैसे फ़िलहाल दे ही ना दे, पर हमें हमेशा अपने, अपने आप को किसी ना किसी अचीवमेंट के लिए शाबाशी ज़रूर देनी चाहिए। तो वो चीज़ करना है, आलस नहीं होना। हो सकता है आल, आलस, आलसी आप पे हावी हो जाए, पर एक टाइम ऐसे आएगा कि आप जगोगे कि नहीं मैं आलस नहीं बन, आलसी नहीं बन सकता, मुझे कर्म करना है, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे ऐसा लग रहा है कि आप उठ जाओगे, जाग जाओगे, ठीक। हो सकता है कि आपके सामने ऐसे लोग का चेहरा भी रिवील हो जाए जो आपके साथ पॉलिटिक्स करने की कोशिश कर रहे हैं, उनका आपके साथ ही है पर उनका, उनका जो चेहरा है वो रिवील हो जाएगा अगस्त मंथ तक। तो ये भी चांसेस आपके लिए बन रहे हैं। तो ये थी आपकी रीडिंग जेमिनाई। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अभी तक नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.